दोस्तों, आज अपन बात करेंगे international travel house ltd के बारे में। अगर बात करें कंपनी के स्टॉक प्राइस, कंपनी का स्टॉक 259 पर ट्रेड कर रहा है। आज के ट्रेडिंग सेशन में अच्छा खासा अपवर्ड रैली यहाँ पर देखने को मिली है, पाँच पॉइंट छः जीरो यानी साढ़े पाँच परसेंट के आसपास शानदार रैली इस स्टॉक में देखने को मिलेंगे। जानेंगे इसका रीजन। तो कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिले हैं। अगर बात करें कंपनी के रिजल्ट्स की, तो कंपनी के रिजल्ट अगर क्वार्टर फोर के रिजल्ट की बात करें, पिछले क्वार्टर के साथ कंपेयर करें तो यहाँ पर पिछले क्वार्टर में 46 करोड़ का रेवेन्यू था, वो बढ़कर 51 करोड़ यानी 8 परसेंट के आसपास इसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट फोर करोड़ से बढ़कर 15 करोड़ हो गया, यानी टू फिफ्टी सिक्स परसेंट की जो इंप्रूवमेंट है वो नेट प्रॉफिट में भी देखने को मिला है। Earning per share five point four eight से बढ़कर 19.52 हो गया, यानी अर्निंग पर शेयर में भी आपको यहाँ पर टू फिफ्टी सिक्स परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। अगर बात की जाए पिछले साल के क्वार्टर फोर की, तो पिछले साल के क्वार्टर फोर में जो कंपनी की टोटल इनकम थी वो 27 करोड़ की थी, जो बढ़कर 51 करोड़ की हो गई, 82 परसेंट का इसमें तेज़ी देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट जहां पिछले साल minus one point three three crore का जो कंपनी को नुकसान देखने को मिला था वो 15 करोड़ में आपको यहाँ पर बदलता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी कुछ यहाँ कंपनी में प्रॉफिट देखने को मिला है और बारह सौ इकहत्तर परसेंट का शानदार जो प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। Earning per share minus one point six seven से बढ़कर नाइनटीन रुपीज़ के आसपास आपको देखने को मिला है, जो काफ़ी इसमें भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सुधार आपको देखने को मिल रहा है। फाइनेंशियल ईयर की अगर बात करें तो 2022 और 2023 को कंपेयर करें तो 2022 के अंदर कंपनी का रेवेन्यू छियानवे करोड़ का था, बढ़कर एक सौ छियासी करोड़ यानी 93 की वृद्धि। नेट प्रॉफिट माइनस दस करोड़ से बढ़कर अट्ठाईस करोड़ यानी नेगेटिव से सीधा पॉजिटिव, और पॉजिटिव के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको नेट प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, यानी कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर अच्छे खासे यहाँ पर क्वार्टर रिजल्ट्स भी दिए हैं। अगर अपन बात करें अर्निंग पर शेयर की तो यहाँ पर minus thirteen point three eight से बढ़कर thirty five point five one, thirty five, three sixty five percent का शानदार कंपनी ने अर्निंग पर शेयर में भी इंप्रूवमेंट किया। तो यहाँ पर ऑब्वियसली आप कंपनी के रिजल्ट्स को अच्छे मान सकते हैं, लेकिन अगर आप इस कंपनी में परमानेंट निवेशक अगर इसमें आप देखना बनना चाहते हैं तो इसके फंडामेंटल और रिजल्ट्स भी जरूर एनालिसिस करें। कंपनी के रिजल्ट के बेसिस पर यहाँ पर शॉर्ट टर्म में आपको हल्की आपको शॉर्ट टर्म में तेज़ी देखने को मिल सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टस से अगर देखा जाए तो शॉर्ट टर्म में कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट देगी। अगर आप इस स्टॉक में निवेश करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। कीप।